प्याज पर 40 फीसद Export Duty को 31 December तक लागू किए जाने के फैसले के विरोध में Nasik के प्याज कारोबारी हड़ताल पर चले गए हैं। बुधवार को Nasik के प्याज कारोबारियों ने सभी कृषि उपज मंडी में प्याज की नीलामी रोक दी। व्यापारियों का कहना है कि वे अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले गए हैं। देश भर में प्याज का सबसे ज़्यादा उत्पादन Maharashtra में होता है और Maharashtra पैदा जितना प्याज करता है उसमें Nasik का योगदान अहम है। सर, हड़ताल का असर क्या होगा?
केंद्र सरकार ने प्याज के एक्सपोर्ट पर 40 परसेंट की आ, की आ, ड्यूटी लगाई थी। आ, जब प्याज की कीमतें बढ़ने की संभावना थी और प्याज की कीमतें बढ़ी थी उसे रोकने के लिए। प्याज महंगाई की दृष्टि से काफ़ी सेंसिटिव है और भारत में प्याज को लेकर राजनीतिक रूप से भी काफ़ी आग्रह रहते हैं और इस वजह से सरकार ने प्याज के निर्यात को सीमित करने के लिए ड्यूटी लगा दी थी। इसके खिलाफ आपको याद है Maharashtra के व्यापारियों ने, प्याज व्यापारियों ने लगातार सरकारों के खिलाफ आंदोलन कर रखा है। अब एक बार फिर ये परिस्थिति आई है जबकि Nasik के, के प्याज व्यापारी स्ट्राइक पर हैं और ऑक्शंस रुक गए हैं। सबसे बड़ा असर इसका ये होगा कि फिलहाल अभी मानसून की परिस्थिति ठीक नहीं है। हालांकि सब्जियों की कीमतों में थोड़ी कमी आई है, हमें दिखाई दी है पिछले महीने, महीने की महंगाई की तुलना में, लेकिन अगर ये हड़ताल लंबी खिंचती है, सरकारों के दखल से काम नहीं होता, तो प्याज की कीमतें वापस बढ़ना शुरू हो सकती हैं, जिनमें थोड़ी सी हमें नरमी दिखाई दी है।